आमतौर पर हम शरीर के ऊपर, मन के ऊपर बहुत सारी बातें करते हैं, लेकिन जो बात आज उन्होंने कही है हमारी भाषा में समझना बहुत ही आसान है। वो कर्ज की बात कर रहे हैं। तो ये भ्रष्टाचार आज शिष्टाचार बन गया, इसलिए हमें कर्ज के बारे में जो एक समझ होनी चाहिए वो नहीं है। शरीर हमें मिला है मनुष्य के तौर पे, ये इस धरती माता ने हमें कर्ज के स्वरूप में उधार दिया क्योंकि उसे वापस लौटाना है। अगर हम प्रकृति का इन सब प्राणियों से और इन सब प्रकृति के सभी जीवों से मुकाबले सबसे ज़्यादा अगर इस्तेमाल तो हम कर रहे हैं। आज इंसान सबसे ज़्यादा दोहन कर रहा है, इस्तेमाल सबसे ज़्यादा इंसान कर रहा है। क्यों? क्योंकि वो भूल गया है कि ये प्रकृति से मैंने उधार लिया है, ये कर्ज लिया है, मुझे उसका वापस देना है। तो अगर जिस शरीर के माध्यम से हम जीवन का आनंद ले रहे हैं वो शरीर ही अगर आप अच्छी तरह संभाल नहीं पा रहे तो आप प्रकृति को क्या खाक संभालोगे? सूद तो छोड़ दो, ब्याज छोड़ दो, आप मुद्दल तक आप डुबा रहे हो। और यही नतीजा है कि जीवन जो मनुष्य का है वो उसका जो गुणवत्ता है वो और नीचे जा रही है। ये चदरिया हमको जो मिली है ना, चदरिया झीनी रे झीनी, दिन दिन मैली कीनी, हर दिन हम उसको मैली कर रहे हैं और मैली करके हम प्रकृति को वापस देने वाले हैं। और मन का जो जगत है उसके अंदर हम पूरे भ्रमिष्ट हो गए। और जो शरीर मिला है उसको भूल गए, उस कर्ज को भूल गए। चुकाओ उसको, चुकाने की नीयत रखो। अगर आप प्रकृति से ईमानदारी रखोगे तो जाहिर है कि आपका जीवन सार्थक हो जाएगा। तो आइए इस कर्ज को अदा करने की नीयत रखें। और अगर आप इस शरीर के कर्ज से चूकने की कोशिश करेंगे, निश्चित ही ये प्रकृति आपकी कीमत बढ़ा देगी। दोस्तों, आज बहुत ही सुंदर बात sadguru जी ने हमें बताई। आमतौर पर हम शरीर के ऊपर, मन के ऊपर बहुत सारी बातें करते हैं, लेकिन जो बात आज उन्होंने कही है हमारी भाषा में समझना बहुत ही आसान है। वो कर्ज की बात कर रहे हैं। जब हम कहीं से कर्ज उठाते हैं और कर्ज उठाने के बाद अगर कोई बंदा उस कर्ज से शराब पी रहा है, मौज कर रहा है, ऐसे ही पैसे उड़ा रहा है, तो सब समाज उसे टोकेगा, उसे गाली देगा, उसे कोसेगा कि तुम गलत कर रहे हो। क्योंकि जब कर्ज लिया जाता है तो विकास के लिए किया जाता है। कोई भी कर्ज उठाते ना तो प्रगति के लिए लेते, विकास के लिए लेते, उन्नति के लिए कर्ज लिया जाता। कर्ज कभी भी मौज के लिए लिया नहीं जाता और जब वो लिया जाता है ना तो उसको चुकाना भी पड़ता। लेकिन आजकल जिस तरह के राजनीतिक माहौल है, हर पार्टी दूसरी पार्टी के ऊपर कुरगोड़ी करना चाहती है। तो ये भूल गए कि कर्ज समाज के विकास के लिए है, डुबाने के लिए नहीं है। कर्ज डुबाने के रास्ते ढूंढे जाते और कर्ज लिया ही डुबाने के लिए जाता है। तो जो जिम्मेदारी कर्ज के पीछे होती है वो आज लोग भूल रहे हैं, चाहते हैं कि डुबाए। विजय माल्या जैसे लोग हजारों रुपए का कर्ज लेकर डुबाते हैं। ये किसका नतीजा है? ये नतीजा है राजनीतिक मानसिकता का। कुछ लोगों को 10, 20, 50 करोड़ का फायदा होता है, कुछ चंद लोगों को, और उनके लिए पूरे समाज का हजारों रुपए ठग कर लेके जाते हैं लोग, डुबा के ले जाते। तो ये कितना बड़ा भ्रष्टाचार है। तो ये भ्रष्टाचार आज शिष्टाचार बन गया। इसलिए हमें कर्ज के बारे में जो एक समझ होनी चाहिए वो नहीं है। एक आम इंसान कर्ज के नीचे जिंदगी भर दबाए रहता है, वो अपनी जरूरतें भी पूरा नहीं कर पाता और ईमानदारी से कर्ज को चुकाता है, और बड़े उसको डुबाने की नीयत से लेते हैं, ना वो उसका सूद अदा करते हैं ना उसकी मुद्दल अदा करते हैं। नियत ही डुबाने की हो। ये जो स-, आपको कर्ज जो वापस करना है उसकी नीयत अगर आपकी साफ है तो वो उस कर्ज का आप जागरूक रहकर, संवेदनशील होकर आप उसका सही इस्तेमाल करेंगे। एक एक पाई का आप हिसाब रखेंगे और उसे अच्छे काम में लगाएंगे। कर्ज लेना कोई बुरी बात नहीं, वो दिखाती है कि आप उन्नत होना चाहते हो, आप उठना चाहते हो, आप शिखर को छूना चाहते हो, उसके लिए आप थोड़ी सी शक्ति उधार में लेते हो। तो ऐसे ही हमारे शरीर के बारे में कहा गया है, शरीर हमें मिला है मनुष्य के तौर पे, ये इस धरती माता ने हमें कर्ज के स्वरूप में उधार दिया है। क्यों? क्योंकि उसे वापस लौटाना है। लौटाना तो हर हाल में है, लेकिन क्या आप उस कर्ज का सही इस्तेमाल कर रहे हैं? आपको जो शरीर मिला है क्या हम उसका सही इस्तेमाल कर रहे हैं? इसका जवाब अगर हाँ है तो आप अभी एक सुंदर जीवन का अनुभव करते होंगे। आपका शरीर स्वस्थ रहेगा, आपका शरीर सुदृढ़ रहेगा, आपकी जो ज्ञानेंद्रियां हैं वो बिल्कुल तीक्ष्ण रहेंगी, आपका दिमाग तेज रहेगा, आंखें तेजस्वी रहेगी। तो हर इंद्रियां अपना अपना काम बहुत अच्छे तरीके से करेंगी अगर आप जानते हो कि ये कर्ज है।
तो उसके हर हर क्षमता का आप पूरा इस्तेमाल करेंगे। आपको पता है, कोई किसान अगर ट्रैक्टर अगर उधार लेके आया किसी से, तो एक घंटे का इतना पैसा हो गया, ऐसा ऐसा अगर उसका हिसाब है तो उस घंटे में उससे ज़्यादा से ज़्यादा काम करवाना चाहता करवाना चाहते कि नहीं, और अच्छे क्वालिटी का डीजल डालना चाहता। ठीक वैसे ही हमारे शरीर के बारे में है, उसे अच्छा आहार दो, उसे अच्छा सर्विसिंग दो, उसका अच्छा एक्सरसाइज करवाओ, उसे स्वस्थ रखो और उसका अपने जीवन के लिए पूरा इसका पूरा इस्तेमाल करो। और ब्याज के तौर पर हर प्राणी, हर वनस्पति कुछ ना कुछ दे रहा है, कुछ ना कुछ मेरे मतलब से तो ऐसा है कि वो सब कुछ दे रहा है। पौधा अपना फल प्रकृति को दे रहा है, जानवर अपनी जो भी है, बच्चे हो, दूध हो, बाल हो, जो भी है उसके पास है वो प्रकृति को अर्पण कर रहे हैं। सूक्ष्म जीव जितना पाते हैं उससे ज्यादा देते हैं। गाय को आप थोड़ा सा चारा दे दो, वो कितना बढ़िया दूध देते। पौधे को आप गंदा खाद दे दो, वो सुंदर मीठा फल देते। प्रकृति का हर हिस्सा, हर जीवन जो विकृतता है उसको प्रकृति में बदल देता है, सुंदरता में बदल देता है। जो गंदगी है उसको सुंदर बना देता है, मधुर बना देता है। यही सवाल हमारे बारे में है। अगर हम प्रकृति का इन सब प्राणियों से और इन सब प्रकृति के सभी जीवों से मुकाबले सबसे ज़्यादा अगर इस्तेमाल तो हम कर रहे हैं। आज इंसान सबसे ज़्यादा दोहन कर रहा है, इस्तेमाल सबसे ज़्यादा इंसान कर रहा है, इसलिए तो गंदगी ज़्यादा होती है। हम्म? जहां इंसान का बसेरा हो जाए वहां गंदगी होने में देर नहीं लगती। क्यों? क्योंकि वो भूल गया है कि ये प्रकृति से मैंने उधार लिया है, ये कर्ज लिया है, मुझे उसका वापस देना है। तो आजू बाजू की तो परिस्थितियां तो छोड़ दो, क्या आपने आपका जो घर हो, आपका परिसर हो, आपका गांव हो, आपका रास्ता हो, जो भी आप इस्तेमाल कर रहे हो उसको आप कैसे यूज इस्तेमाल करते हो, कैसे उसका ख्याल रखते हो। तो हमारी ये जो आदतें हैं, ये जो कर्ज डुबाने की जो हमारी जो एक गलत आदत हमें लग गई है, एक गलत आदर्श हमारे सामने, उसकी वजह से हमने इसको भी कर्ज लिया है, लेकिन इसको भी हम डुबाने के मूड में हैं। हर कोई देखिए, जब वो उसका शरीर जैसे उम्र बीतती जाती है तो शरीर उसका और गंदा हो जाता है, थक जाता है, बीमार हो जाता है, कमज़ोर हो जाता है। तो अगर जिस शरीर के माध्यम से हम जीवन का आनंद ले रहे हैं वो शरीर ही अगर आप अच्छी तरह संभाल नहीं पा रहे तो आप प्रकृति को क्या खाक संभालोगे? सूद तो छोड़ दो, ब्याज छोड़ दो, आप मुद्दल तक आप डुबा रहे हो।
और यही नतीजा है कि जीवन जो मनुष्य का है वो उसका जो गुणवत्ता है वो और नीचे जा रही, उसका स्वास्थ्य नीचे जा रहा है। सुबह मैं कुछ न्यूज़ पढ़ रहा था, 25 लाख का पैकेज था आईटी में। युवा एकदम से युवा अवस्था में जो युवती थी वो सब कुछ था उसके पास में, उसने लिया हुआ बंगला था, कार थी, अच्छा पैकेज था। फिर भी दूसरी सोसाइटी में चली गई। दूसरी सोसाइटी में जाकर वॉचमैन को बोला कि मुझे रूम देखनी है, और 8वीं मंजिल पर चली गई। वहाँ पे एक छोटी सी नोट लिखी, सॉरी मॉम डैड। उनकी अकेली संतान थी, इकलौती, और वहाँ से छलांग लगा दी और अपनी जीवन यात्रा खत्म कर दी। ये उधार लिया हुआ शरीर, इसका कर्ज तो आप अदा करो, उसका मुद्दल तो अदा करो। ये अदा करने का कौन सा सलीका हुआ, कौन सा तरीका हुआ? तो हम ये भूल गए कि हमने जो शरीर लिया है उसका कर्ज अदा करना है, उसके पहले नहीं मरना है। हमने जितना खाना खाया है, हमने जितना पानी पिया है, जितना हमने इस वायु को अंदर लिया है, कम से कम उतना तो शुद्ध करके जाओ, उतना तो अच्छा करके जाओ। संत कबीरदास कहते हैं, ये चदरिया हमको जो मिली है ना, चदरिया झीनी रे झीनी, दिन दिन मैली कीनी। हर दिन हम उसको मैली कर रहे हैं और मैली करके हम प्रकृति को वापस देने वाले हैं, गंदी करके देने वाले हैं। तो मनुष्य का जन्म लेकर आपने क्या किया? अच्छा था जानवर थे, अच्छा था पेड़ पौधे थे, अच्छा था सूक्ष्म जीव थे, प्रकृति आपसे कुछ करवा तो लेती थी, लेकिन आपको स्वतंत्रता दी, जीवन जीने का पूरा सौभाग्य दिया, लेकिन हम बदनसीब उसका सही इस्तेमाल ना कर सके। हमारे लिए मन का छलावा, मन के खेल और मन का जो जगत है उसके अंदर हम पूरे भ्रमिष्ट हो गए हैं। और जो शरीर मिला है उसको भूल गए, उस कर्ज को भूल गए। चुकाओ उसको, चुकाने की नीयत रखो। कम से कम अपने माँ बाप से ना सही, अपने आप से ना सही, कम से कम प्रकृति से ईमानदारी रखो। अगर आप प्रकृति से ईमानदारी रखोगे तो जाहिर है कि आपका जीवन सार्थक हो जाएगा। तो हम इस शरीर के साथ कर क्या रहे, कैसे खाना खा रहे, इसका क्या इस्तेमाल कर रहे, इसको कौन सी आदतें लगा रहे, इसके, इसकी मदद से हम क्या उपयोजन कर रहे हैं।
आपने अगर किसी की चीज़ उधार लाई तो आप उसका पूरा का पूरा इस्तेमाल करते। आपको पता है ये वापस करनी है तो आप ठीक ठाक इस्तेमाल करते। सही है गलत है? किसी भी चीज़ का हम अगर किसी से कर्ज में ली, उधार में ली, चाहे वो पैसा हो या चीज़ हो, जब तक उसका कर्जा नहीं अदा होता तब तक हम बोलते हैं लोगों को, अरे कर्ज से लिया है, जरा संभाल के इस्तेमाल कर। हम अगर ये दो कौड़ी की चीज़ें अगर इतने ध्यान देकर अगर संभालते हैं, उसका इस्तेमाल करते हैं जागृत होकर, तो हम इस शरीर के बारे में कितना जागृत होने चाहिए। और फैशन के तौर पर कुछ भी खा लेते हैं, कुछ भी पहन लेते हैं, कैसी भी आदतें डा-, डालते हैं, तो इस शरीर के हर अंग को, हर इंद्रिया को, इसको आप सही इस्तेमाल करो, इसका सही पोषण करो और इसके माध्यम से प्रकृति का कर्ज अदा करो, उसका ब्याज अदा करो। तो क्या ब्याज अदा कर सकते हैं हम? दूसरों की सेवा कर सकते हैं। अपनी जो शक्ति है उसके मदद से हम दूसरों की मदद कर सकते हैं, दूसरों की समस्याएं दूर कर सकते हैं। अपने दिमाग की जो बुद्धि है उसका इस्तेमाल करके दूसरों की समस्याएं हम सुलझा सकते हैं। लेकिन वास्तव में कुछ अलग ही वास्तविकता है। लोग दूसरों की प्रगति में बाधा बनने में बहुत उत्सुक है। ये कितनी गलत तरीके से ऊपर जा रहा है ये बताने के लिए हम बहुत उत्सुक हैं। किसी की टीका करने के लिए हमें बहुत आनंद आता है। वो कैसे गलत है वो साबित करने के लिए हम पूरी ताकत झोंक देते। टांग खींचने का मौका हम छोड़ते ही नहीं। लेकिन ये हम कभी नहीं सोचते कि हम हमारे शरीर का कितना इस्तेमाल कर रहे हैं, हम हमारे दिमाग का कितना, कितना इस्तेमाल कर रहे हैं। तो आइए इस कर्ज को अदा करने की नीयत रखें। और अगर आप इस शरीर के कर्ज से चूकने की कोशिश करेंगे, निश्चित ही ये प्रकृति आपकी कीमत बढ़ा देगी। ये आपको पता है, जो बैंक में कर्जा लिया जाता है उसके ऊपर सिबिल स्कोर बनता है। आप क्या होता है सिबिल स्कोर? कितना कर्ज उठा सकते हो और कितना अदा कर सकते हो, कितनी ईमानदारी से, आपकी क्षमता कितनी है, काबिलियत कितनी है, ये सब उसमें देखा जाता है। आपने कितनी बार आपका जो इंस्टॉलेशन है वो स्किप किया, आपका हफ्ता आपने टाल दिया, वो गिना जाता है। आप कितने रेगुलर हो। कर्ज बिल्कुल ना उठाने वाले उनका सिबिल स्कोर भी जीरो होता है और कर्ज को डुबाने वालों का माइनस होता है। कर्ज भी उठाते हैं, उसे सही नीयत से अदा भी करते हैं।
तो ये चीज़ जो है वो आपके सिविल स्कोर को बढ़ाती है। ठीक इसी प्रकार प्रकृति के सामने आपका सर्विस स्कोर कितना है, आप प्रकृति को कितनी सेवा अदा करते हो, आपको जो मिला है सबको, किसी को कुछ कौशल प्राप्त हुआ है, किसी को अच्छा ज्ञान प्राप्त हुआ है, किसी को अच्छा बाहुल बल प्राप्त हुआ है, जो भी आपके पास में हो, चाहे दिमाग की ताकत हो, चाहे शरीर की ताकत हो, चाहे आपके पास में काल्पनिक ताकत हो, शक्ति हो, उसकी ताकत की मदद से आप उसका ब्याज अदा करो, सेवा करो लोगों की, लोगों की समस्याएं हल करो। अगर आप दूसरों के लिए इस शरीर का इस्तेमाल करोगे तो आपका प्रकृति के सामने सर्विस स्कोर बढ़ जाएगा, उसे पुण्य कहते हैं। अगर आपने किसी को कर्जा दिया तो आपको ब्याज मिलता है, वही ब्याज पुण्य है। और आप जितना खुद के मौज के लिए जीते हो उतना ही पाप है। तो इसका मतलब ऐसी तो नहीं हुआ कि खुद के लिए जीना ही नहीं। वास्तव में आज कौन है जो खुद के लिए जी रहा है? खुद के लिए जीना मतलब क्या है? खुद के लिए जीने का मतलब क्या हुआ? इस शरीर को खिलाना पिलाना, इस मन की मौज करवाना, इसको खुद के लिए जीना आप अगर कह रहे हैं तो आप बड़े मूर्ख हैं, क्योंकि आप ना शरीर हो ना आप मन हो, ये दोनों भी यहां छोड़ के जाना है। उस शरीर के माध्यम से आपने अपने जीवन को कितना संवारा, आपके अंदर कौन से कौशल आए, आपके अंदर में कितना ज्ञान आया, आपने क्या-क्या अनुभव किए, ये चीजें आपकी कमाई है। आपने सुना होगा सहस्र बाहु। अभी ये क्या बात हुई? कोई भी मनुष्य है उसको दो ही हाथ होते, तो उसे सहस्त्र बाहु क्यों क्या कहा गया? किसी देवता को या किसी को, किसी का वर्णन ऐसे क्यों किया गया? सहस्त्र बाहु का मतलब क्या हुआ? हजार बाहों बाहें जिसकी है उसे सहस्त्र बाहु कहा जाता। अभी ये दो ही संभाली नहीं जाती, हाँ सांस सहस्त्र लाएंगे तो कैसे होगा और वो काम कैसे करते होंगे? यही हमारी दि-, दिमाग की खुरापात है। सहस्त्र बाहु का मतलब यह हुआ जिसके मिशन में 500 लोग जुड़े, 500 लोगों के बाहु कितने हो गए? हजार हो गए। जिसके मिशन में हजारों लोग जुड़े हैं उन सबके बाहु इसके, इसके उद्देश्य के लिए ही जुड़े हैं। एक उद्देश्य के लिए सब एकजुट हो जाते ना, तो उनके सब बाहु एक, एकजुट हो जाते, वो महापुरुष बन जाते। जब गांधी जी चलते थे हजारों लोग, लाखों लोग उनके पीछे चलते, तो सरकार गांधी जी से नहीं डरती थी, उनके पीछे जो हजारों लाखों जो है लोग उनसे डरती थी।
गांधी जी को शासित किया जा सकता है, लेकिन उन हजारों लाखों लोगों का क्या, उनको तो नहीं संभाल पाएंगे। तो यही उसका संदेश है कि आप जब आपके साथ में, आपके मिशन में, आपके किसी कार्य में हजारों लोग जुड़ जाते तो आप सहस्र बाहु बन जाते। तो एक संकेत है, एक इमेजिनेशन है। तो शरीर की ताकत को आप छोटा नहीं समझ सकते। तो जो शरीर हमें मिला है उसकी ताकत का हम इस्तेमाल, सही इस्तेमाल करेंगे तो हम क्रांति ला पाएंगे और जिस स्वर्ग की हम कल्पना कर रहे हैं उसे हम वास्तव में उतार सकेंगे। तो यही sadguru चाहते कि हमेशा याद रखें, जो शरीर हमें मिला है वो कर्ज है इस धरती माँ का, इस मिट्टी का, पानी का, हवा का, जल का, अग्नि का, आकाश का। इन पंचमहाभूतों ने उसे बनाया और इन्हें भी वापस लौटाना है। वो खड़े हैं वापस लेने के लिए, दरवाजे पे खड़े हैं, आप, आप उनको वापस करें। तो सवाल इतना है, वापस तो करना ही है किसी भी हालत में। आप किसी का भी कर्जा बुड़ा सकते, डुबा सकते, लेकिन प्रकृति का कर्जा नहीं डुबा सकते। आज तक कोई नहीं डुबा सका, आज तक कोई नहीं डुबा सका। तो इस कर्जे को आपको अदा करना ही है। तो बस बात सिर्फ इतनी है, आप, आप उसको शान से अदा करते हो या बेशर्मी से, बस इतनी सी बात। आप अच्छा आदर और सम्मान के साथ ये छोड़ के जाओगे या एक चोर की भांति चुपके से निकल जाओगे। अगर चुपके से निकल गए तो अगली जन्म जब भी आप कर्जा लोगे, एक तो आपको मिलेगा ही नहीं। समझ लीजिए पहली बात, ये प्रकृति आपको शरीर देंगी ही नहीं। आपने सुना होगा लोग भूत बन जाते, क्यों? जो कर्जा डुबा के जाते हैं ना वही भूत बन जाते हैं। आपने सुना होगा जो आत्महत्या करते हैं, जो जानबूझकर खुद को मारते हैं, उनको जल्दी जन्म नहीं मिलता, वो भटकती है उनकी आत्मा। ये ऐसा क्यों कहते हैं? वो भटकती कि नहीं भटकती ये बात की बात है, लेकिन हमें भी पता है जो कर्ज डुबाता है वो भटकता है, लेकिन कोई भी बैंक उसे कर्जा नहीं देती क्योंकि उसका रिकॉर्ड खराब हो जाता। तो ठीक ऐसे ही है, जो लोग इस शरीर को ईमानदारी से इसका कर्ज नहीं लौटाते प्रकृति को, वो भूत बन जाते, वो भूत ही रहते, वो वर्तमान में कभी आते नहीं। वर्तमान में आना है तो कर्ज लेना पड़ेगा। जिन लोगों के ऊपर बड़ा कर्जा है वो भाग जाते हैं। मान लिया छोड़ के क्यों भाग गया, वो भूत हो गया, वो भूतपूर्व है भारत के लिए। <laughs> समझ में आया बात? तो वैसे ही अभी वो यहां से भाग गया दूसरे देश, आप कहां भागोगे मरने के बाद? कहीं नहीं भाग सकते। तो आपकी अतृप्त आत्मा यहां वहां भटकेगी, लेकिन ये प्रकृति आपको शरीर नहीं सौंपेगी। क्यों? पिछला कर्जा आपने डुबाया, वो वापस नहीं देगी, आसानी से नहीं देगी। फिर दया आ जाती है तो दे देती, एक और मौका दे। तो आपको कितना मौके मिल रहे हैं ये अभी आप कौन सा मौका है आपका, ये आपको भी पता नहीं। तो इस कर्ज को ईमानदारी से लौटाए और आज अभी जो जीवन मिला है उसका आनंद लीजिए और इसको लौटाने की नीयत रखें। और जो भी इसे लौटाने की नीयत रखे और उसका ब्याज भर भर के प्रकृति को वापस करे। अगर आप प्रकृति को जितना मिला है उससे अगर ज़्यादा दोगे तो प्रकृति आपके ऊपर प्रसन्न हो जाएगी और वो अगली बार जब आपको शरीर देंगी तो राजस शरीर देंगी। अगर आपने इसे अच्छी तरह नहीं लौटाया, गंदा करके लौटाया, तो अगली बार आपको तमस शरीर मिलेगा। और सिर्फ जिंदगी भर इस शरीर का दूसरों के उपकार के लिए ही फायदा किया तो अगला शरीर जो मिलेगा वो सात्विक मिलेगा। हम बोलते हैं ना सर इधर या हमारा जन्म क्यों हुआ, क्योंकि पिछले जन्म में तूने जो कर्जा चुकाया है ना उसका रिकॉर्ड बताता है तुम्हें कहाँ जन्म मिला है। तो हमें अभी कहाँ जन्म मिला है इससे पता चलता है कि पिछले जन्म में हमने कैसा कर्जा लौटाया होगा, जो वैसे लौटा है वैसे मिल रहा है। समझ में आई बात? अगर आप अनंत अंबानी बन के पैदा हुए, आप बड़े अमीर घर में पैदा हो रहे, तो पिछले जन्म का आपका स्कोर अच्छा है, आपका सिबिल स्कोर बहुत बढ़िया है, इसलिए आपको वो मिला। तो आइए इस जन्म में हमारा सर्विस का स्कोर प्रकृति की तरफ से बढ़ाए। किसकी मदद करनी है छोड़ दीजिए, हर कोई प्रकृति का हिस्सा है। हम दूसरों की सेवा करें, दूसरों के लिए हम हमारा जो जीवन है वो समर्पित करें, तो ये प्रकृति हमें सुंदर सा जीवन प्रदान करे। धन्यवाद।